आर्य समाज वेद मंदिर मॉडल हाउस में स्वरगिये जैदेव राज गंगोत्रा की छटी बर्सी के मौके पर शरधांजली समागम का योचन किया गया जिसकी शुरुवात पवित्र हवन यग्य के साथ की गई इस मौके पर वैदिक प्रवक्ता आचार्य सुरेश शास्त्री की और से हवन यग्य में आहुतियां डल्वाकर यग्य को संपूर्ण करवाया गया और मुक्य वक्ता ने स्वरग वासी की जीवनी पर परकाश डला इस हवन यग्य में मुक्य जमान के तोर पर स्वर्ग वासी जय देव राज गंगोत्रा की धरम पत्री कमला रानी गंगोत्रा एड्वोकेट ओम गंगोत्रा मोनिका गंगोत्रा धरमवीर गंगोत्रा गीता धीरच कुमार प्रिती देवी राज कुमार मीना कुमारी राकेश कुमार रजनी बाला धरमेश गंगोत विकास अभे सोफ्टी सुशांत जय वर्धन देव जय प्रियंका ने आहुतियां डाली। हमन यके के बाद भचन गायक सुरेंद्र आर्या ने अपने सुरीले भचनों से सभी को मंत्र मुक्त किया। अंत में व्यादिक प्रवक्ता आचार्य सुरेश शास्त्री ने प्रवचन करते हुए स्वर्गी जय देवराज गंगुत्रा को शर्धांचली बेंट की। अंत में प्रवच्थन सुरुपब प्रशापतर सुरुपब इन मुक्त प्रवच्थन सुरुपब प्रवच्व। इवी नगर लोगा हैं स्रीष्टिके अनि मोगित बतारथ जो बगवाने बनाता स्रीष्टिके अनि मोगित बतारथ जो बगवाने बनाता वही फुशल कानी करही से जोल कानी रिवाता जिसकी परदी बिना जगत में परका कद नहीं इंका दिवे आदमाई ऐसी पुन्य आदमाई धर्दी बहुत कम पैदा हुआ है उनकी नजर और मेरी कलम चला जाएंगा जब मैं छोड़कर इस आश्याने को वफाए याग आएंगी मेरी तबी समाने को जहां विवेत की चच्चा होगी लोग याद करेंगे इस दिवाने को ऐसी पूर्तीते चैज़ेगा है उन्नी दिसंबर सब आता है तब तेरी याद दिलाता है उन्नी दिसंबर सब आता है तब तेरी याद दिलाता है मन में गम और आखे नंग बहुत कुछ कह जाता है तो आज बने ही सुर्गे सिरी जै देवराज किनकोंतरा जी भौतिक शरीर की रूप में हमारे बीच में नहीं है उनका भौतिक शरीर बने ही नष्ट हो गया है प्रन्तु उनका जो यस रूपी शरीर है जो अच्छे कारियों के बारा उन्होंने समाज में यस प्राप्त किया था समाज में ख्याती प्राप्त की थी उस ख्याती के कार्ण आज भी वो लोगों के दिलों में जिद्दा है क्योंकि उन्होंने अपने जीवर में ऐसे कारे किया है जो कभी बढ़ नहीं सकते कर दिखे जनाओं के संधी पर, कासे जनाओं के संधी उपर, मरें सुरु उपर, वोगें के जर्दी नियुदी है।